सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 12 अक्टूबर के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। आज का सेशन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, बहुत सारा हम आज रिवीजन करने वाले हैं। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में सभी सरकारी स्कूलों में स्मार्ट क्लास की सुविधा देने वाला उत्तर प्रदेश का पहला जिला कौन सा बन गया? तो आंसर होगा बरेली। तो उत्तर प्रदेश का ये एक जिला है बरेली, और वे अभी अपने सभी सरकारी स्कूलों में स्मार्ट क्लास की सुविधा देने वाला उत्तर प्रदेश का पहला जिला बन गया है। तो अब स्मार्ट क्लास होने से बच्चों में पढ़ाई के प्रति रुचि बढ़ेगी और उन्हें आधुनिक शिक्षा का अनुभव भी मिल सकेगा। अब यहाँ पे मैं आपको क्या करता हूँ, पूरे साल भर में जो भी जिले पहली बार किसी न किसी कारण से रहे थे वो हम एक साथ रिवीजन करते हैं। जैसे अगर आपसे पूछे, ये स्टैटिक प्रश्न है और कई बार एग्जाम में आ चुका है, ये ध्यान रखना। भारत का एकमात्र जिला जिसकी सीमा चार राज्यों से लगती है, ये उत्तर प्रदेश का ही है, सोनभद्र जिला। और वो चार राज्य कौन से हैं जिनके साथ ये अपनी बाउंड्री शेयर करता है? बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। ये जरूर याद होना चाहिए आप लोगों को। अगला प्रश्न देखो, अब Current Affairs के प्रश्न रिवीजन में आएंगे हमारे। भारत का पहला संविधान साक्षर जिला बना था, था केरल का कोल्लम। भारत का पहला कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला बना था मध्य प्रदेश का मंडला जिला। और अभी आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत 100% घरों को कवर करने वाला भारत का पहला जिला बना था जम्मू कश्मीर का सांबा जिला। देश का पहला हर घर जल प्रमाणित जिला बना था मध्य प्रदेश का बुरहानपुर। और हर घर में पुस्तकालय वाला देश का पहला जिला बना था ये झारखंड का है जामताड़ा जिला। और अगर पूछे सभी आदिवासियों को बुनियादी दस्तावेज प्रदान करने वाला देश का पहला जिला कौन सा बना था, तो केरल का वायनाड जिला बना था। और अगर मैं आपसे पूछूं कि अभी मध्य प्रदेश का चौवनवा जिला कौन सा बनेगा, नागदा, ये उज्जैन से अलग होके बनेगा। इससे पहले तिरपनवा बना था मऊगंज, रीवा जिले से अलग होकर के। तो ये सारे पॉइंट्स भी आप रिवाइज करते हुए चलना। हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में बी डब्ल्यू एफ विश्व जूनियर चैंपियनशिप में भारत के आयुष शेट्टी ने कौन सा पदक जीता? तो आंसर होगा ब्रॉन्ज मेडल। तो यहां हम बात कर रहे हैं B W F world junior championship 2023 की। कहां पे हुई है? अमेरिका के स्पोकेन में। और यहां पर भारत के जो बैडमिंटन प्लेयर हैं आयुष शेट्टी, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है, जबकि गोल्ड जीता अलवी फरहान ने, ये इंडोनेशिया के बैडमिंटन प्लेयर हैं। और आप कह सकते हो इस चैंपियनशिप में पदक लाने वाले, मेडल लाने वाले आयुष शेट्टी ये 10वें भारतीय बन गए हैं। या फिर मैं यूं कह दूं कि जूनियर बैडमिंटन वर्ल्ड चैंपियनशिप के इतिहास में ये भारत का 11वां पदक है। अब आप थोड़े से कंफ्यूज भी हो गए होंगे, मैं कह रहा हूं कि एक बार तो कि ये 10वें भारतीय बन गए हैं पदक लाने वाले, और मैं यूं कह रहा हूं ये पदक 11वां है। तो आपके कंफ्यूजन को दूर करता हूं। पहले मैं आपको ये बता दूं, आज तक के इतिहास में इस चैंपियनशिप में हमारे पास केवल एक ही गोल्ड आया। जो 11 मेडल मैंने बोला ना, उसमें से केवल एक ही गोल्ड है हमारे पास, वो भी 2008 में आया था। कौन लाई थी? साइना नेहवाल लाई थी।
वैसे साइना नेहवाल ने इससे पहले 2006 में सिल्वर भी जीता था। तो अब आपको समझ में आ गया होगा ये 10वें व्यक्ति बने हैं और मेडल ये हमारा 11वां है, क्योंकि साइना नेहवाल दो बार खेली थी। अच्छा, बैडमिंटन की बात है तो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का हेडक्वार्टर ध्यान रखना कुआलालंपुर मलेशिया में है। अब जैसा कि मैंने आप लोगों से वादा किया था, प्रॉमिस किया था कि एशियन गेम्स खत्म होने के बाद, जो कि 8 अक्टूबर को खत्म हुए थे, उसके बाद मैंने कहा था कि जब भी स्पोर्ट्स वाला क्वेश्चन आएगा तो उस क्वेश्चन से संबंधित एशियन गेम्स में हमने जो भी पदक जीते होंगे और जो भी नाम इंपॉर्टेंट होगा मैं बार बार आपको रिवाइज कराऊंगा। और एशियन गेम्स से संबंधित जो भी बेसिक प्रश्न बनते हैं वो तो हर बार ही कराऊंगा, क्योंकि अगर एक ही वीडियो में मैं सारे आपको एशियन गेम्स करा दूंगा तो आपको लिख के ले लो, याद कुछ नहीं रहने वाला है, बस वो फॉर्मेलिटी हो जाएगी कहाँ एशियन गेम्स का हमने वीडियो देख लिया। वैसे Daily Current Affairs की क्लास में एशियन गेम्स से संबंधित जो बेसिक प्रश्न होते हैं वो तो मैं आपको रटा ही चुका हूँ। अब हमें याद रखने किसने कौन सा मेडल जीता है और किस किस के नाम क्या है, खिलाड़ियों का संबंध किस खेल से है, इस तरह के प्रश्न बनेंगे आने वाले एग्जाम में एग्जाम में। और मैं सेपरेट वीडियो इसलिए नहीं बना पा रहा हूँ क्योंकि मुझे बिल्कुल समय नहीं मिल रहा है, क्योंकि मुझे Daily Current Affairs आपका बनाना है, उसमें मैं कोई कमी नहीं, कोई कसर नहीं छोड़ना चाहता, तो पूरा समय देता हूँ, चाहे 12 घंटे लग जाए चाहे 13 घंटे लग जाए। उसके बाद मुझे आपका रिवीजन वाला वीडियो बनाना होता है, वीकली वीडियो बनाने होते हैं, मंथली वाला हो गया, अगर कोई स्पेशल अलग कोई बीच में वीडियो आ जाता है, जैसे अभी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का बनाया, नोबेल प्राइज की ट्रिक वाला बनाया, तो उस वीडियो को बनाने में मुझे बारह बारह पंद्रह पंद्रह घंटे लग जाते हैं, क्योंकि वहाँ सारा काम मुझे ही करना पड़ता है। इसीलिए जिनके पास टीम होती है उनका काम डिवाइड हो जाता है, तो इसीलिए यही कारण है टाइम की वजह से मैं एशियन गेम्स का वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ। लेकिन मैंने आपको बताया ना, आप कहीं और जाकर के भी वीडियो देखोगे या देखा होगा तो वहां पे सारे अगर एक साथ बताएंगे तो आप याद ही नहीं रख पाओगे। वो आप वीडियो देख लो किसी का भी, मैं आपसे प्रश्न पूछ लेता हूँ, आप नहीं बता पाओगे। तो सबसे अच्छा तरीका इसका यही है कि जब भी स्पोर्ट्स वाला प्रश्न आएगा मैं बार बार उससे संबंधित जो भी गेम्स होगा वो आपको रिवाइज कराऊंगा। जैसे अभी पता चल जाएगा आपको मैं क्या कह रहा हूँ, जैसे अभी यहाँ पे हमने बैडमिंटन की बात करी भाई साहब, तो देखो अब एशियन गेम किया हमने, तो बैडमिंटन में हमारे पास एशियन गेम्स में एक गोल्ड आया, एक ब्रोंज आया और एक सिल्वर आया। बात करते हैं किसने क्या क्या जीता। तो गोल्ड जीता है सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने। सिल्वर जीता किदाम्बी श्रीकांत, लक्ष्य सेन और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने, और ब्रोंज जीता एच एस प्रणय ने। तो अब आपको पता लग गया बैडमिंटन में क्या क्या मेडल आए। और खिलाड़ियों के नाम भी ध्यान रखना, क्योंकि यहाँ से प्रश्न एग्जाम में आ जाएंगे कि बताओ इस खिलाड़ी का संबंध किससे है। और ऐसे करोगे ना, इस तरह से पढ़ोगे जिस तरह से मैं बता रहा हूँ, ये आपको डेफिनेटली याद होंगे, क्योंकि आगे फिर बैडमिंटन का प्रश्न आएगा, फिर मैं आपको ये पॉइंट रिवाइज कराऊंगा। अब एशियन गेम्स से कुछ बेसिक प्रश्न और बनेंगे, जैसे कि अभी ये जो एशियन गेम्स हुआ 2022 का था, 2023 में हुआ, कौन सा संस्करण था, 19वां संस्करण था, कहाँ पे हुआ, चाइना के हांगझाऊ में हुआ। और इसमें जो भारतीय टीम गई थी उसको स्पॉन्सर किया था अमूल ने। उद्घाटन समारोह में हमारे ध्वजवाहक फ्लैग बियरर दो खिलाड़ी थे, एक का नाम था हरमनप्रीत सिंह, और हरमनप्रीत सिंह इनका संबंध का संबंध किससे है, हॉकी से, मेंस हॉकी टीम के कप्तान है ये। और एक लवलीना बोरगोहेन भी थी, इनका संबंध बॉक्सर बॉक्सिंग से है। अब देखो ये प्रश्न भी तो हो सकता है भाई, हरमनप्रीत सिंह भी तो कुछ ना कुछ गेम में रहे होंगे, लवलीना ने क्या जीता ये भी जानना चाहोगे। लवलीना ने सिल्वर जीता है और हरमनप्रीत हमने कहा मेंस हॉकी टीम के कप्तान है, तो इसमें जो हमारी मेंस हॉकी टीम थी उसने गोल्ड जीता था, जबकि महिला हॉकी टीम ने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। चलो मैं साथ के साथ ये भी आपको बताता हुआ चलता हूँ, इससे आपकी चीजें, आपका कॉन्फिडेंस और मजबूत हो जाएगा। जैसे हमने टीम टीम में बात करी ना, टीम में जैसे मेंस हॉकी टीम ने क्या जीता, गोल्ड जीता। ये भी याद रखो उपविजेता कौन रहा या किसको हराया, तो इन्होंने जापान की टीम को हराया था। महिला टीम मैंने आपको बताई दिया, ब्रॉन्ज जीता इन्होंने। और उसी तरह से टीम में कबड्डी की टीम याद रखो, ये इंपॉर्टेंट है। मेंस टीम और वुमेन्स टीम दोनों ने गोल्ड जीता, लेकिन मेंस टीम ने हराया था ईरान को और वुमेन्स टीम ने हराया था चीनी ताइपे को ताइपे को। और वुमेन्स टीम का ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि इसने एशियन गेम्स में हमारा सौवां पदक जीता था। पहली बार इतिहास में हमने सौ से ज़्यादा पदक जीते हैं, टोटल 107, तो सौवां इसी ने जीता था। वहीं क्रिकेट टीम में बात कर लो तो इसमें पुरुष और महिला दोनों टीम ने गोल्ड जीता, लेकिन बात करें हराया किसे, इस तरह से प्रश्न आ गया तो फंस जाओगे ना। तो मेंस टीम ने तो अफगानिस्तान को हराया था और वुमेन्स टीम ने श्रीलंका को। और मेडल इसमें, इसमें मेडल टैली की बात कर लें तो फर्स्ट पे चाइना था, सेकंड पे जापान, तीसरे पे साउथ कोरिया और भारत चौथे स्थान पे था। भारत ने किस किस में कितने मेडल जीते, देखो इसको याद कराने की तरकीब बताता हूं मैं। गिनती आती है गिनती, तो गिनती लिख दो, दो से दो तीन चार लिख दी। और ये चार पे क्या है, ब्रोंज मेडल है। ब्रोंज का बी कैसे लिखते हैं, एट की तरह, तो सबके पीछे एट लगा दो। अब मैं चार के पीछे भी एट लगा दूंगा और ब्रोंज को भी मैं बी लिख रहा हूं तो एट एट कंफ्यूजिंग हो जाएगा, तो वहां से आठ हटा के वन लगा दो, तो twenty eight, thirty eight, forty one, total एक सौ सात मेडल हो गए। हुआ था 1951 में नई दिल्ली में हुआ था, भारत में दो बार हो चुका है ये, 1951 और 1982 में। लास्ट टाइम वाला इंडोनेशिया में हुआ था 2018 में, अभी चाइना में हुआ, अगली बार जापान में होगा। तो मैंने भर भर के आपको यहाँ पे जानकारियां दी है सारी, इंपॉर्टेंट ध्यान रखना, इनको भूलना नहीं। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला प्रश्न है, अभी हाल ही में किस बैंक ने भारत का पहला नंबरलेस क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया, तो आंसर होगा एक्सिस बैंक। तो एक्सिस बैंक ये भारत का पहला बैंक बन गया है जिसने बिना नंबर वाला क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है। और इसके लिए इसने समझौता किया किसके साथ, एक भारत की फिनटेक कंपनी है फाइब, उसके साथ। तो बिना नंबर वाला क्रेडिट कार्ड ये भारत में अपनी तरह का पहला कार्ड होगा। इससे क्या होगा, इससे फायदा ये होगा, इससे सिक्योरिटी बढ़ जाएगी, क्योंकि ना तो उसमें कार्ड नंबर दिखेगा, ना जो उस कार्ड की एंड डेट होती है वो दिखेगी, ना सी वी वी नंबर दिखेगा। अच्छा, एक स्टैटिक और बड़ा प्यारा प्रश्न बन सकता है भाई, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड आपके पास होगा तो उसमें पीछे जो सी वी वी नंबर होता है, सबने इस्तेमाल किया होगा, उसकी फुल फॉर्म क्या होती है, बनाना देखो प्यारा प्रश्न, एग्जाम में भी बन सकता है। तो फुल फॉर्म ध्यान रखना, कार्ड वेरिफिकेशन वैल्यू। और ये कितने डिजिट की संख्या होती है, तो ये तो आपको पता होगा, तीन डिजिट की संख्या होती है। और अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत के घरेलू भुगतान नेटवर्क का नाम क्या है, तो आंसर होगा रुपए। देखो एक्सिस बैंक की बात करें तो स्थापना होती है 1993 में, मुंबई में हेडक्वार्टर है। एमडीसीयू इसके अमिताभ चौधरी हैं और इसका टैगलाइन होता है बढ़ती का नाम जिंदगी।
आपको याद होगा कुछ समय पहले एक्सिस बैंक ने भारत का पहला पॉकेट साइज स्वाइप मशीन जिसका नाम है माइक्रोपे, उसको भी लॉन्च किया था। और एक्सिस बैंक ने अभी ग्राहकों के लिए इनफाइनाइट सेविंग अकाउंट भी लॉन्च किया था। और एक्सिस बैंक ने अभी एमएसएमई के लिए, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए नियो फॉर बिजनेस नाम से एक लेन देन बैंकिंग प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया था। तो इन सब कारण से एक्सिस बैंक अभी न्यूज़ में था। बाकी यस बैंक आयरिस नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया। Canara bank RuPay credit card के माध्यम से यूपीआई भुगतान की अनुमति देने वाला पहला सरकारी बैंक बना था। यूपीआई मतलब होता है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। और एचडीएफसी बैंक, आपसे पूछे कि इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जारी करने वाला पहला बैंक, तो वो यही है। तो ध्यान रखना, ये बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 11 अक्टूबर को। तो हर साल 11 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में मनाया जाता है। और इस दिन को मनाने का उद्देश्य है बेटियों के महत्व को समझना और उनके सामने आने वाली चुनौतियों और उनके अधिकारों के संरक्षण के बारे में जागरूकता पैदा करना। और थीम है invest in girls right, our leadership, our wellbeing. अच्छा देखो, ये तो हो गया अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस, इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे। एक राष्ट्रीय बालिका दिवस भी होता है, वो हम 24 जनवरी को मनाते हैं। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब होता है, तो वो 8 मार्च को होता है। और राष्ट्रीय महिला दिवस ये 13 फरवरी को होता है, सरोजिनी नायडू जी की जयंती होती है उस दिन। और इसी दिन एक और डे मनाते हैं हम, वर्ल्ड रेडियो डे। अच्छा, एक प्रश्न मैं आपसे पूछूं कि अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब होता है, इंटरनेशनल एजुकेशन डे, तो वो होता है 24 जनवरी को ही, जिस दिन राष्ट्रीय बालिका दिवस होता है, ये जरूर याद रखना। और अगर राष्ट्रीय शिक्षा दिवस पूछेंगे तो 11 नवंबर को मनाया जाता है वो। उस दिन किसकी जयंती होती है? स्वतंत्र भारत के जो पहले शिक्षा मंत्री थे हमारे मौलाना अब्दुल कलाम आजाद, उनकी जयंती को। तो देखो ये 5-6 डेज हैं आपस में इंटरलिंक्ड करके आराम से इनको याद कर सकते हो और सारे इंपॉर्टेंट है। और आपकी जो रिवीजन वाली क्लास होती है जहाँ पे मैं Current Affairs का आपको रिवीजन करवा रहा हूँ जनवरी 2023 से, वहां पे मैं आपको इसी तरह से इंटरकनेक्ट करते हुए चीजों को याद कराता हूँ। वहां पे हम फालतू डिस्कशन नहीं करते हैं प्रश्न का, पॉइंट टू पॉइंट बात करते हैं बस, जिससे आपका रिवीजन हो सको, चीजें आपको याद रहे। क्योंकि अगर आपको चीजें याद ही नहीं रहेगी तो क्या फायदा नए नए Current Affairs पढ़ने का। डेली बन रहे हैं क्वेश्चन, तो आपका कोई सा भी सब्जेक्ट उठा लो, मैथ्स उठा लो, इंग्लिश, रीजनिंग, साइंस, जो चीजें फिक्स हैं वो फिक्स हैं। जितनी चीजें डिस्कवर होनी थी, जितने फॉर्मूले बनने थे वो बन चुके हैं, वो आपको रटने हैं, कैसे भी करने, याद करने। लेकिन Current Affairs तो डेली बन रहा है, यहाँ पे डेली नया कुछ ना कुछ जानने को मिल रहा है आपको। कल मान लो कहीं की कुछ की कुछ प्रधानमंत्री थी तो छह महीने बाद कुछ और हो जाएगी, तभी तो इसे कहते हैं करंट। तो इससे अपडेटेड भी रहना है और पुराने वाले फैक्ट्स को याद भी करना है।
वरना एग्जाम में करंट लग जाएगा, जोर का झटका धीरे से लगेगा फिर। और डे वाला क्वेश्चन है तो अक्टूबर के डेज भी हम रिवीजन कर लेते हैं। जैसे 1 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस था, 2 अक्टूबर को विश्व आवास दिवस और अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस और स्वच्छ भारत दिवस, 3 अक्टूबर को विश्व प्रकृति दिवस, 4 अक्टूबर को विश्व पशु कल्याण दिवस, 5 अक्टूबर को वर्ल्ड टीचर डे और नेशनल डॉल्फिन डे, 7 अक्टूबर को वर्ल्ड कॉटन डे, 8 अक्टूबर को इंडियन एयरफोर्स डे, 9 अक्टूबर को वर्ल्ड पोस्ट डे और 10 अक्टूबर को एक तो मेंटल हेल्थ डे मनाया, वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे और नेशनल पोस्ट डे मनाया। तो ध्यान रखना ये। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किस राज्य ने गंगा डॉल्फिन को राज्य जलीय जीव घोषित किया, स्टेट का एक्वेटिक एनिमल? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। तो अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने गंगा नदी डॉल्फिन को राज्य जलीय जीव घोषित कर दिया है। और इसके अलावा उत्तर प्रदेश के हापुड़ जिले में डॉल्फिन के संरक्षण के लिए यह मेरी गंगा मेरी डॉल्फिन नाम से एक अभियान भी चलाया। और मैं आपको बता दूं कि भारत सरकार ने तो 2009 में ही गंगा डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित कर दिया था। इससे संबंधित कुछ मैं आपको पॉइंट्स भी रिवाइज करा दूं, जैसे कि अभी नेशनल डॉल्फिन डे आपने मनाया 5 अक्टूबर को, और अब तो खुश होना आप लोग, इंग्लिश का भी साथ में ला रहा हूं आपके लिए। कहीं कई बार मैं भूल जाता हूं, कभी सेशन लेट होता है या मैं जल्दबाजी में होता हूं तो दिमाग से निकल जाता है, कुछ और चल रहा हो दिमाग में जैसे, लेकिन अब मैं लेकर के आ रहा हूँ, अब आपको तकलीफ नहीं होगी और अब आप अपने इंग्लिश मीडियम वाले दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो। पहले बोलते थे कुछ स्टूडेंट कैसे शेयर करें, आप अंग्रेजी में नहीं दे रहे हो, हमारे दोस्त बोलते हैं अंग्रेजी में नहीं है, अच्छा पढ़ाते हो लेकिन क्या फ़ायदा। अब तो मिल रहा है फ़ायदा, आप शेयर करो, देखते हैं आप कौन कौन शेयर करते हैं। व्यूज़ तो फिर भी उतने ही आ रहे हैं। क्यों बच्चों झूठ बोल रहे थे ना, मास्टर से झूठ, देख लूंगा बेटा देख लूंगा। चलो आगे बढ़ते हैं। साइंटिफिक नेम भी ध्यान रखना इसका, प्लेटेनिस्टा गांगेटिका। ये मीठे पानी की डॉल्फिन है, मतलब मीठे पानी में ये रह सकती है। और वास्तव में आपको बता दूं ये दृष्टिहीन होती है, इसकी आंखें नहीं होती। अच्छा, एक प्रश्न ये है कि डॉल्फिन के लिए किस राज्य में गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य स्थापित किया? तो आंसर होगा बिहार ने, बिहार के भागलपुर जिले में, और इसका नाम विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य रखा। और भारत का पहला नेशनल डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहाँ बना? तो ये बना था पटना में। तो ध्यान रखना ये पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है सारे। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो आंसर होगा मां बेल्हा देवी धाम प्रतापगढ़ जंक्शन। उत्तर प्रदेश में जो प्रतापगढ़ जिला है, एक्चुअली में अभी वहां पे 3 रेलवे स्टेशनों के नाम बदले गए हैं। तीनों में आपको बता दूं, जिसमें से एक तो ये हो गया प्रतापगढ़ जंक्शन, जिसका नाम मां बेल्हा देवी धाम प्रतापगढ़ जंक्शन हो गया। एक अंतु जंक्शन है जिसका नाम मां चंद्रिका देवी धाम अंतु जंक्शन हो गया। और एक विश्वनाथ जंक्शन है जिसका नाम शनिदेव धाम विश्वनाथ जंक्शन कर दिया गया। एक्चुअली में ये जो प्रतापगढ़ जिले के 3 जो रेलवे स्टेशन है जिनके नाम बदले गए हैं, तो वो नाम वहाँ के प्रमुख धार्मिक स्थलों के ऊपर रखे गए हैं।
जो कि प्रतापगढ़ जिले में ही आते हैं। और ऐसा करने का मुख्य उद्देश्य आप साफ पता कर सकते हो, धार्मिक स्थलों पर पर्यटन को बढ़ावा देना। अब एक काम करते हैं, अभी जितने भी रेलवे स्टेशनों के नाम बदले गए हैं आपके Current Affairs में, वो सारे हम जो भी इंपॉर्टेंट है वो रिवाइज करते हैं। देखो, एक तो संपर्क क्रांति एक्सप्रेस का नाम अक्षरधाम एक्सप्रेस किया गया था। मुंबई का चर्च गेट रेलवे स्टेशन का नाम सी डी देशमुख के नाम पर रखा गया था, और ये नाम याद रखना क्योंकि ये आरबीआई के पहले जो भारतीय गवर्नर थे उनके ऊपर है। भोपाल मेट्रो का नाम भोज मेट्रो किया। हावड़ा कालका मेल ट्रेन का नाम नेताजी एक्सप्रेस कर दिया। कर्नाटक के हुबली रेलवे स्टेशन का नाम श्री सिद्धरुदा रेलवे स्टेशन कर दिया। और आपको पता है यहाँ पे जो रेलवे प्लेटफॉर्म है वो अब दुनिया का सबसे लंबा बन चुका है, longest platform of the world, जिसकी लंबाई कितनी है, सात मीटर है, ये भी याद रखना। अभी पाताल पानी जो रेलवे स्टेशन है मध्य प्रदेश में, उसका नाम तात्या मामा रेलवे स्टेशन हो गया। मध्य प्रदेश के हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम रानी कमलापति के नाम पे कर दिया गया। इलाहाबाद जंक्शन का नाम प्रयागराज जंक्शन हो गया। मंडुआ डी रेलवे स्टेशन का नाम बनारस जंक्शन हो गया। मुगल सराय रेलवे स्टेशन का नाम पंडित दीनदयाल उपाध्याय के नाम पे कर दिया। Naugarh railway station Siddharth Nagar railway station हो गया। उत्तर प्रदेश का जो झांसी रेलवे स्टेशन है उसका नाम रानी लक्ष्मीबाई के नाम पे कर दिया। और उत्तर प्रदेश के ही काकोरी कांड का नाम काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया गया। तो यहाँ पे ये तेरह इंपॉर्टेंट प्रश्न मैंने आपको और रिवाइज करा दिए, नाम चेंज से और लगभग सारे रेलवे स्टेशनों के ही हैं, तो ध्यान रखना ये। और मैंने आपको बोला था ना आज का वीडियो थोड़ा लंबा ज़रूर हो जाएगा, लेकिन आपको एक से बढ़कर एक जानकारियाँ दूंगा, बहुत अच्छा रिविजन कराऊंगा, क्योंकि जब भी मैं पढ़ाता हूँ तो पूरा दिल से पढ़ाता हूँ और मेरी कोशिश यही रहती है कि कम से कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा दूँ। आपको किसी और चैनल पे इतना ही मटेरियल ही मटेरियल मिल सकता है, ऐसी कोई मैं ये नहीं कहता हूँ कि मैं ही दे रहा हूँ और कोई नहीं देता, और भी दे रहे होंगे, इससे ज़्यादा भी दे रहे होंगे, लेकिन फिर उसके साथ वो टाइम भी ज़्यादा ले रहे हैं। मैं कम टाइम पे आपको ज़्यादा देने की कोशिश कर रहा हूँ। बस एक बार आपका सपोर्ट मिल जाए ना, फिर देखना हम धुआं धुआं कर देंगे एग्जाम का। अभी बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, एक्सरसाइज भारत एनसीएक्स 2023 का संबंध किस क्षेत्र से है? साइबर सुरक्षा। तो ये साइबर सुरक्षा अभ्यास है जिसका नाम है एक्सरसाइज भारत एनसीएक्स 2023 और इसका भी उद्घाटन किया भारत सरकार के जो प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार हैं अजय कुमार सूद, और इस बार ये इसका दूसरा संस्करण है। तो आप कह सकते हो उसका उद्देश्य क्या है? तो जितने भी सरकारी क्षेत्र के संगठन हैं, संस्थाएं हैं और जितनी भी प्राइवेट एजेंसियां हैं, उन सभी के जो सीनियर मैनेजमेंट हैं या तकनीकी कर्मचारी हैं, उन सभी को साइबर खतरों के बारे में जागरूक करना और साइबर घटनाओं से निपटने के लिए उन्हें ट्रेनिंग देना, प्रशिक्षण देना, यही इसका मुख्य उद्देश्य है। अच्छा, यहाँ पे साइबर से संबंधित जो भी कभी आपने Current Affairs के प्रश्न पढ़े होंगे ना, वो सारे मैं आपको रिवाइज करा रहा हूँ, ध्यान से सुनना। ज़्यादा नहीं होते हैं, लेकिन जो भी है वो सारे आपको मिल जाएंगे। आपको याद होगा कि अभी एक राज्य ने बच्चों के खिलाफ साइबर अपराध को रोकने के लिए कुंजप नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया था, केरल ने।
और कौन सा राज्य भारत की पहली साइबर तहसील बनाएगा? मध्य प्रदेश बनाएगा। और नाटो साइबर डिफेंस ग्रुप को ज्वाइन करने वाला पहला एशियन कंट्री बना था साउथ कोरिया। और आपको याद हो तो अभी रक्षा मंत्रालय ने कहा कि वो मंत्रालय में जितने भी कंप्यूटर हैं अब उसमें माइक्रोसॉफ्ट ऑपरेटिंग सिस्टम की जगह अपना खुद का बनाया ऑपरेटिंग सिस्टम यूज करेगा, जिसका नाम क्या होगा? माया। और नाटो ने दुनिया का सबसे बड़ा साइबर रक्षा अभ्यास का आयोजन किया था, जिसको लॉक्ड शील्ड कहते हैं। कहाँ पे? एस्टोनिया में। एस्टोनिया की कैपिटल तालिन में। और नाटो का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नाटो मतलब North Atlantic Treaty Organisation, headquarter मिलेगा ब्रुसेल बेल्जियम में, जहाँ पे यूरोपियन यूनियन का भी है। तो ध्यान रखना ये पॉइंट्स भी। बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने लेक लड़की योजना को मंजूरी दी है? तो आंसर होगा महाराष्ट्र ने। तो अभी हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने लेक लड़की योजना को मंजूरी दी है। लेक लड़की मतलब होता है प्यारी बेटी। और क्या होगा इस योजना में? तो इस योजना में गरीब परिवारों की जो बेटियां होंगी उनके लिए एक लाख रुपए की वित्तीय सहायता दी जाएगी महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। और ये योजना एक अप्रैल 2023 के बाद जन्म लेने वाली बेटियों पर लागू होगी। अच्छा, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट योजनाएं जो हमने 2023 में पढ़ी है वो मैं आपको रिवीजन करवा दूं। जैसे कि अम्मा और बहिनी योजना, इसको शुरू किया था सिक्किम सरकार ने। गृह आधार योजना को गोवा ने शुरू किया। प्रधानमंत्री ने विकासशील देशों को चिकित्सा आपूर्ति प्रदान करने के लिए अभी कौन सी परियोजना शुरू की थी? आरोग्य मैत्री। हर घर गंगाजल कार्यक्रम शुरू किया था बिहार ने। प्राणवायु देवता पेंशन योजना शुरू किया था हरियाणा ने। क्रेच नीति शुरू करने वाला पहला राज्य था Haryana. One tap one tree अभियान शुरू किया था उत्तर प्रदेश ने। और केंद्र सरकार ने दुष्कर्म पीड़ित नाबालिग लड़कियों के लिए अभी एक योजना शुरू की थी, मिशन वात्सल्य योजना। और आज़ादी के अमृत महोत्सव के समापन पर केंद्र सरकार ने एक अभियान शुरू किया था, मेरी माटी मेरा देश। और मेरा बिल मेरा अधिकार योजना ये हरियाणा की है। और मुख्यमंत्री संपूर्ण पुष्टि योजना को शुरू किया था उड़ीसा ने। तो यहाँ पे 2023 की टॉप 11 योजनाएं मैंने आपको रिवाइज करवा दी है, इनको ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताओ, अभी association of mutual funds in India के चेयरमैन कौन बने? तो आंसर होगा नवनीत मुनोत। तो H D F C asset management के एम डी सी ओ हैं ये नवनीत मुनोत, जिनको अभी association of mutual fund in India का चेयरमैन बनाया गया है। वे किनका स्थान लेंगे? ए बाला सुब्रमण्यम का स्थान लेंगे। वैसे आपको बता दूं, भारत में म्यूचुअल फंड एसोसिएशन की स्थापना हुई थी 12 अगस्त 1995 में, हेडक्वार्टर मुंबई में है। बाकी तरुण सोबती जानते हो, अभी नौसेना स्टाफ के उप प्रमुख बने थे। Raghu Srinivasan border road organisation के नए प्रमुख बने। तो संजीव मंत्री ये आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के एमडी सीईओ बने थे। ये नाम भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे।
फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी किस मंत्रालय ने श्रेष्ठ योजना शुरू की, तो आंसर होगा सामाजिक न्याय व अधिकारिता मंत्रालय ने। तो इसे केंद्र सरकार के सामाजिक न्याय व अधिकारिता मंत्रालय ने शुरू किया और इसे मुख्य रूप से अनुसूचित जाति के उत्थान के लिए बढ़ावा देने के लिए इसको शुरू किया गया है। मतलब इस योजना के तहत अनुसूचित जाति यानी कि एससी शेड्यूल्ड कास्ट को शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ाने और सामाजिक आर्थिक प्रगति में उनको आगे लाने के लिए इस योजना को शुरू किया है। श्रेष्ठ योजना इसका नाम है। फुल फॉर्म भी है schemes for residential education for students in high schools in targeted areas. तो गाइज ये था आज का आपका Current Affairs का सेशन। कैसा लगा आपको सेशन? और मेरी दो बात ध्यान रखना, एक तो नोबेल प्राइज का जो ट्रिकी वाला वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो देखिए, और उसे बिल्कुल रेस्पॉन्स नहीं मिला, पसंद सबको आया है जिसने देखा है, लेकिन फिर भी रेस्पॉन्स नहीं आ रहा है, तो कम से कम जिस जो देख रहे हैं उनको पसंद आ रहा है, आप तो अपने स्टडी ग्रुप्स में दोस्तों में शेयर कर दो। या फिर इसके अलावा आप कोई और चैनल वगैरह पे कुछ वीडियोस देखते होंगे, वहां पे कमेंट वगैरह कर दिया करो, कोई ढूंढ रहा होगा पढ़ लेगा तो देख लेगा बाई चांस। और हाँ, अगर आप में से कोई इस वीडियो को वेरी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आप बताना सेशन कैसा लगा आपको, क्योंकि आप लोगों के कमेंट करने से मुझे भी पता चल जाएगा कि हाँ कुछ नए स्टूडेंट्स हमसे जुड़ रहे हैं या नहीं जुड़ रहे, तो मुझे भी थोड़ी सी खुशी मिल जाएगी। बाकी अभी कल के Current Affairs का रिवीजन करवा देता हूं मैं आपको, और क्विज इसकी मिल जाएगी आपको Crack Exam Application पे, PDF भी आपको वहीं मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो पहला प्रश्न पूछा था अभी जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी ने किसे मानद डॉक्टरेट उपाधि से सम्मानित किया, तो सामिया सुलूहू हसन तंजानिया की प्रेसिडेंट है। और आयुर्वेद दिवस 2023 की थीम होगी, ये 10 नवंबर को मनाएंगे। थीम है Ayurveda for one health. Uttar Pradesh का पहला सौर शहर बना solar city Ayodhya. Tennis China Open का खिताब जीता ईगा स्वेटेक ने, पोलैंड की है। अभी इन्फोसिस की ब्रांड एम्बेसडर भी बनी थी। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस मनाया 10 अक्टूबर को। अनुसंधान से प्रभाव तक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया द्रौपदी मुर्मू जी ने। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर समक्का सरक्का जनजातीय विश्वविद्यालय खोलने की घोषणा की? तेलंगाना। सोलहवां कृषि विज्ञान कांग्रेस का आयोजन हुआ कोच्चि केरल में। और 28वें बुसान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला करिश्मा तन्ना को। और अभी किस राज्य में नीर महल जल महोत्सव मनाया गया? त्रिपुरा में। अभी कल का होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल आपसे पूछा था कि भारत की पहली हाइड्रोजन ट्रेन संचालित करने की घोषणा की गई, उसका नाम होगा क्या? वंदे मेट्रो। दिसंबर 2023 तक अनुमान है चलने का। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।